Hello everyone, hope you all are doing well. So जी आज का vlog जो है ना वो हम लोग शुरू कर रहे हैं अपनी वीकली प्रेप्स के साथ। तो यहाँ वीक में ना एक दफ़ा मेरी जो मदर इन लॉ है ना वो जाती हैं और मंडी से ना सब्ज़ी ले आती हैं। तीन चार किस्म की सब्ज़ियाँ ले आती हैं, वो वीक में बन जाती हैं। कोई एक आध दफ़ा गोश्त, कोई एक आध दफ़ा चिकन बन जाता है, तो हमारा पूरा वीक का ना गुजारा हो जाता है। तो बस आज भी सुबह सुबह जो है वो नाश्ते के बाद मेरी मदर इन लॉ गई थी सब्ज़ी वगैरह लेने के लिए, तो वो सब्ज़ी ले आई थी। यहाँ पे मैंने भी नाश्ता नहीं किया हुआ था, मैंने बस उनके जाने के बाद मीरब को रेडी वगैरह किया है, रूम वगैरह ठीक किए हैं, किचन में आके जो उनके नाश्ते के बर्तन थे वो वॉश किए हैं, किचन साफ़ किया है। तो इतनी देर में वो सब्ज़ी लेकर आ गई थी। तो मैंने कहा चलें पहले सब्ज़ी वगैरह को वॉश कर लेते हैं, इतनी देर में फिर मैं नाश्ता करूँगी बाद में। तो यहाँ पे सबसे पहले ना भिंडी वॉश कर रही थी मैं। मेरा बड़े टाइम से भिंडी खाने का बड़ा ज़्यादा दिल कर रहा था, लेकिन ना आजकल जैसे गर्मी की वजह से सब्ज़ियाँ सारी पक जाती हैं, उनका टेस्ट ख़राब हो जाता है, तो इसलिए ज़्यादा फिर अवॉइड किया जाता है कि ना ही ली जाएँ। तो लेकिन फिर भी मेरी काफ़ी ज़्यादा कहने पे ना मेरी मदर इन लॉ भिंडी लेकर आई थी। तो बस वही भिंडी ना वॉश करके मैं रख रही थी, क्योंकि भिंडी तभी कटती है जब वो अच्छी तरह से ड्राई हो जाती है। तो इसलिए सबसे पहले मैंने ना जितनी भी भिंडियाँ थी उन्हें अच्छी तरह से वॉश करके भी रख दिया था। और उसके बाद जो है ना वो ताकि ये जब तक कटनी है ना ये हो जाए ड्राई। इसके साथ ही मैंने जो है वो शिमला मिर्च भी वॉश कर दी थी। शिमला मिर्च जो है ना वो हम लोग ले आते हैं कि अगर मर्ज़ी होती है कि अगर कोई स्पैगटी पास्ता वगैरह बनना हो उसमें डल जाती है, या फिर अगर कोई आलू शिमला वगैरह पकाने हो तो उसमें डल जाती है। टमाटर भी जो है वो सारे कुछ फ्रीज़ कर दिए थे, कुछ फ्रिज में रख लिए थे दूसरे वैसे यूज़ के लिए, और ये जो आज के खाने के यूज़ के थे ना यही बस बाहर रखे थे, इन्हें वॉश किया था। इसी तरह आलू भी जो थे वो जितने मतलब आज के खाने में यूज़ होने थे, बस दो आलू होने थे वो निकाले थे हमने, बाकी के आलू को ना उसी तरह से ही हमने टोकरी में डालकर तो रख दिया था। आलू को वॉश करके नहीं रखते, ना ही फ्रिज में रखते हैं, उससे क्या होता है कि आलू ना जल्दी ख़राब हो जाता है। इसीलिए फिर बस आज दो ये खाने जितने दो ही आलू निकाले थे और इन्हें वॉश किया था। और इसके बाद मैंने क्या नाश्ता बनाना शुरू कर दिया था। और आज ना अजान भी आया हुआ था, सुबह उठते ही उसकी मम्मा की कॉल आ गई थी कि अजान ने सुबह से उठ के रोना डाला हुआ है, तो ये बड़ा उदास हुआ हुआ है, इसे ले जाओ। तो बस यहाँ पे मैंने अजान के लिए बनाया था चाय पराठा और अपने लिए मैंने बनाई थी दाल वाली रोटी। तो बस नाश्ता बना के मैंने नाश्ता वगैरह किया, ख़ुद भी किया, अजान को भी कराया। मीरा भी इतने में दोबारा उठ गई थी, उसे दोबारा से सुलाया और सारा काम करके ना फिर मैं आ गई थी किचन में। इतनी देर में मेरी मदर इन लॉ ने काफ़ी सारी जो सब्ज़ियाँ वगैरह थी ना वो मुझे काट दी थी, जैसे ये मटर हैं तो मटर भी निकाल दिए थे। मटर को ना हम लोग इस तरह से प्लास्टिक बैग में ही डाल के रखते हैं, ये ना कम स्पेस लेते हैं इस तरह से, नहीं तो अगर डिब्बे में डाल के रखो ना तो काफ़ी सारी स्पेस भी ले लेते हैं और पानी जाने का भी ख़तरा होता है।
ये सारा कुछ किसने डाला है इसके अंदर?
और उसके बाद ना ये अजान की गाड़ी है, तो बस इसके ये ड्रामे सुने ज़रा आप।
मैंने डाला। क्यों डाला है?
हम्म? बेबी ने इसके अंदर क्यों डाला है? इसके अंदर कानून का खजाना है। हम्म ये रही चाबी। चलो उठा लो।
हाँ
चलो भाग जाओ। बस बीच में ये लड़का आ जाता है कि भाई जो मैंने कह दिया है पहले वो कर दो, अपने काम बाद में करो। तो बस टमाटर, वो जो मटर हैं वो मैंने रख दिए थे। इसी तरह ही ना ये शिमला मिर्च भी कट कर ली थी। शिमला मिर्च को किसी स्पेसिफिक शेप में हम लोग कट नहीं करते, ये इस तरह से कट कर ली है। अब ये हमारी मर्ज़ी होगी, ये जूलियन कट भी हो सकती है, चकोर चकोर कट भी हो सकती है, जब जिस तरह चाहिए होगी ना उस तरह कट कर लेंगे। और इसे भी इसी तरह से प्लास्टिक बैग में अच्छी तरह से कवर करके रख देंगे। प्लास्टिक बैग में ना अच्छी तरह से बस इसे गिरा लगानी होती है ताकि इसके अंदर कहीं से हवा या पानी ना आ जाए। और शिमला मिर्च जब आपने फ्रीज़ करनी है ना तो इसका बस एक ही रूल रखें कि ये फ्रीज़ हो गई है ना तो बाद में डीप फ्रीज़ नहीं होनी चाहिए। अगर ये एक दफ़ा भी फ्रीज़ होने के बाद डीप फ्रीज़ हो जाए ना तो फिर ये पूरी की पूरी ज़ाया हो जाती है। इसलिए मुझे शिमला मिर्च फ्रीज़ करना ज़्यादा पसंद नहीं है। लेकिन अब मेरी मदर इन लॉ जब जाती हैं तो फिर वो ले आती हैं, तो फिर हम लोग इसको इसी तरह से ही फ्रीज़ करते हैं। डिब्बे में भी इसीलिए फ्रीज़ नहीं करते क्योंकि इसमें पानी वगैरह जाने का डर होता है। उसके बाद आज के खाने के लिए ना यहाँ पे गोभी कट की थी, आलू और गोभी। तो ये आलू और गोभी कट हो गई थी, इसे पानी में भिगो के रख दिया था जितनी देर उतनी देर में हम मसाला वगैरह जो चीज़ें वगैरह थी ना वो रेडी कर लेनी थी। तो बस यहाँ पे इसे भिगो दिया था ताकि इसके अंदर कोई भी जो मट्टी वगैरह हो वो निकल जाए। दूसरी तरफ मैंने जो है वो टमाटर और अदरक जो है वो छील लिया था खाने के लिए, क्योंकि इतना सिर्फ टमाटर और अदरक ही डालना था। बाकी आप लोगों को याद होगा कि एक दो व्लॉग पहले जो है ना मैं मेरी मदर इन लॉ ने सुबह उठ के गोश्त का एक पैकेट रख दिया था, उसको फिर मैंने भून के ना तो अच्छी तरह से भून के रख लिया था। बस उसी पैकेट के अंदर, उसी गोश्त के अंदर ना हमने आज गोभी डालनी थी। तो उसके अंदर उस दिन मेरी मदर इन लॉ ने जो ना है ना वो डाला नहीं था, अदरक नहीं डाला था, तो अदरक आज डाला है और थोड़ा सा टमाटर साथ में डाल लिया ताकि थोड़ा सा गोभी का ना मतलब अच्छी सी टेस्ट आ जाए। तो बस यहाँ पे वो दोनों चीज़ों को ब्लेंड करके मैंने डाल दिया है। साथ में मैंने डाली है तो हाफ़ चिकन क्यूब, कोई नमक कोई मिर्च मैंने एक्स्ट्रा और ऐड नहीं की थी। साथ ही ना जो भिंडी थी ना वो अच्छी तरह से हो गई थी ड्राई और कट भी कर ली थी। तो मैंने सोचा कि चलें जितनी देर में ये मसाला हो रहा है साथ साथ मैं भिंडी को फ्राई करके रख लेती हूँ, क्योंकि अगर उसे उसी तरह साबुत भी पड़ी रहने दो तो वो इतनी फ्रेश नहीं रहेगी और अगर उस तरह से कट करके रख दो तो डेफिनेटली ख़राब हो जाएगी। तो बेस्ट सोल्यूशन यही है कि इसको ना फ्राई करके रख लें। तो बस यहाँ पे मैं भिंडी फ्राई कर रही थी। भिंडी फ्राई करने के लिए बस हल्का सा मैंने ऑयल डाला है, साथ में इसके ऊपर थोड़ा सा नमक डाल दूँगी और इसे फ्राई कर लूँगी। भिंडी अच्छा जब भी फ्राई कर रहे हो ना तो कभी भी भिंडी के अंदर चम्मच ज़्यादा ना चलाएँ, जितना आप कम चम्मच चलाएंगे ना उतनी ही भिंडी जो है वो फ्रेश फ्रेश लगेगी, अच्छी फ्राई होगी और अच्छी ही बनेगी। तो बस यहाँ पे मैंने भिंडी रख दी थी फ्राई होने के लिए। साथ ही साथ दूसरी तरफ जो है वो मेरा टमाटर का जो पानी था ना वो ड्राई हो रहा था। टमाटर का पानी जब ड्राई हो जाएगा ना फिर मैं इसके अंदर जो वो भुना हुआ गोश्त है ना वो डालूँगी। तो यहाँ पे देखें मेरा जो टमाटर का पानी है वो काफ़ी हद तक ड्राई हो गया था। अगर इससे ज़्यादा मैं इसे ड्राई करती ना तो मेरा गोश्त नीचे लगना शुरू हो जाना था। बस यहाँ पे मैंने गोश्त डाल दिया। गोश्त अभी प्रॉपरली खुला नहीं हुआ था, इसलिए मैंने हल्का आंच पे करके ना ढक्कन दे दिया था ताकि गोश्त खुद ही जो है वो खुल जाए। क्योंकि उस दिन मेरे मदर इन लॉ ने जब मेरे काफ़ी सारा गोश्त जो है ना वो थोड़ा ज़्यादा ही गल गया था, तो अगर अभी मैं इसके अंदर चम्मच चलाती ना तो ये गोश्त जो है वो एक्स्ट्रा ही बिल्कुल रेशा रेशा ही हो जाना था। तो इसलिए मैंने गोश्त रख दिया था। इतनी देर में मैंने बाकी के किचन के सारे काम निपटा लिए थे। अच्छा, गोभी को भी ना मैंने इस तरह से टोकरी में निकाल कर रख दिया था, इसलिए कि इसका पानी जो है ना वो एक्स्ट्रा पानी इसका निकल जाए। तो बस यहाँ पे साथ में बाकी के जो इधर उधर के काम थे वो कर लिए थे फटाफट से। और इतने में मेरा गोश्त भी खुल गया था। गोश्त की जो बड़ी बड़ी बोटियाँ थी ना वो मैंने उठा ली थी बीच में से ताकि ज़्यादा ही ना गल जाए। तो उसके बाद जो है मैंने थोड़ी सी सब्ज़ मिर्चें कट करके डाल दी थी, तीन से चार सब्ज़ मिर्चें कट करके डाली थी क्योंकि मुझे थोड़ी सी नमक मिर्च जो है ना वो कम लग रही थी। तो बस यहाँ पे गोश्त जो है वो मेरा मसाला अच्छी तरह से भुन गया था। साथ में मेरी भिंडी भी जो है वो भी ऑलमोस्ट फ्राई हो गई थी। अब मैंने इसके अंदर क्या किया है कि गोभी और आलू अपने डाल दिए हैं और डाल के मैं इसको बिल्कुल हल्की सी आंच पे ना रख दूँगी ताकि ये पकती रहे। तो बस अभी मैंने रखा ही था, रख के मैंने किचन वगैरह साफ़ किया तो छोटे मोटे जो काम थे वो किए हैं। तो बस गैस चली गई थी, तो फिर मैंने कहा कि जो भिंडी फ्राई हुई हुई ना इसको मैं किसी चीज़ में निकाल के तो फ्रिज में रख देती हूँ क्योंकि बाहर पड़ी पड़ी ना तो ये ख़राब ही ना हो जाए कहीं। तो इसलिए मैंने भिंडी को छोटे बर्तन में निकाला और उसको फिर मैंने रख दिया था ठंडा होने के लिए। गरम गरम भिंडी भी आपने फ्रिज में नहीं रख देनी, ठंडा करके रखनी है। अभी यहाँ पे मेरी भिंडी ना काफ़ी गर्म थी तो मैंने बस इसे निकाला था। निकालने के बाद थोड़ा ठंडा होने दिया था और फिर मैंने इसको रखा था फ्रिज में। अच्छा, तो जितनी देर मेरी भिंडी हो रही थी ठंडी, मैंने कहा चलें किचन के जो बर्तन दो चार गंदे हो गए हैं इन्हें फिर से वॉश कर देते हैं और एक फ़ाइनल क्लीनिंग का टच दे देते हैं किचन को। उसके बाद मैं आ गई थी रूम में, मैंने ये स्काई बेडशीट बिछाने लगी थी। फिर मैंने सोचा कि लोग भी क्या कहेंगे, सारी गर्मियाँ गुजर गई, दो बेडशीट से बिछाती रही है। तो मैंने फिर ये वाली बेडशीट बिछा दी, पिंक वाली निकाल के। अच्छा, ये बेडशीट जो है ना ये मेरी मम्मा ने खुद अपने हाथ से बनाई हुई है। तो ये बेडशीट मुझे इतनी पसंद है, इतनी पसंद है कि बस मेरा ये दिल नहीं करता बिछाने को कि कहीं गंदी ना हो जाए, कहीं ख़राब ना हो जाए। तो इसलिए बस मैं बहुत कम कम बिछाती हूँ। ये जो दो स्काई बेडशीट्स मैं बिछाती हूँ ना, ये बस मैं कहती हूँ चलो कोई बात नहीं, गंदी भी हो गई, जो भी हो गया खैर है। उसके बाद जी फाइनली फाइनली दो दिन के बाद हमारी हेल्पर आ गई थी। तो हमने कहा कि भाई अब तो तुम्हें हम भी नहीं छोड़ेंगे। तो हमने ढेर सारे कपड़े उससे धुलवाए, सफाइयाँ करवाई, फिर मुझे बड़ा सुकून मिला। <laughs> मैंने कहा दो दिन जो मैं खपी हूँ ना, मैं सारा बदला निकल गया मेरा। उसके बाद बस ये कपड़े शपड़े धो के हेल्पर जो है वो शाम में चली गई थी। और फिर बस जो है अजान आया हुआ था, तो बस मेरा तो यही था कि एक मैं मीरब को सुलाती थी, उसे गोद से निकालती थी, अजान को पकड़ लेती थी, अजान को निकालती थी, मीरब को पकड़ लेती थी, बस यही चलता रहा। उसके बाद बस यहाँ पे शाम को आ गई थी गैस। नहा धो के भी मैं फ्री हो चुकी थी। गैस आई थी तो ना मेरी मदर इन लॉ जो है वो कुकर का प्रेशर लगा कर तो चली गई थी। तो बस मैं वही आके चेक कर रही थी कि गोभी जो है वो रेडी हो गई है कि नहीं हुई। तो बस यही गोभी वगैरह को मैंने देखा है कि जो गोश्त है वो फिर इसके अंदर एंड पे डाल दिया था। और उसके बाद ना बस रात के खाने के लिए ना यहाँ पे रोटियाँ शोटियाँ बना रही थी मैं। और अच्छा मज़े की बात बताऊँ, मेरे से ना कल हमारा जो चिमटा होता है ना रोटियाँ बनाने वाला वो टूट गया था। तो बस बड़ी मुश्किल मुझे हुई है कल रोटियाँ बनाने में। तो ये आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने छुरी के साथ और कपड़े के साथ कर कर के ना रोटियाँ बना रही हूँ। लेकिन ये रोटियाँ देख के ना मुझे याद आ गया कि मेरी नानी अम्मा इस तरह की रोटियाँ बनाती होती थी। खैर बस उसके बाद मेरी गोभी हो गई थी रेडी। मैंने गोभी को निकाला, उसको जो है गार्निश वगैरह किया और बस सर्व किया खाना शाना। उसके बाद चाय शाय बनाई और बस मैं हो गई थी फ्री। अजान को खाना खिलाया, मीरब को सुलाया और बस जी ये था मेरा आज का व्लॉग। काफ़ी बिज़ी भी था, काफ़ी हेक्टिक भी था, लेकिन बस हाँ मैंने ऐसा सोचा कि आप लोगों के साथ लाजमी शेयर की जाए कि मैंने आज का दिन किस तरह से गुजारा, किस तरह से वीकली प्रेप्स होती हैं हमारी, सब्जियां वगैरह किस तरह से स्टोर करती हूँ। उम्मीद है आपको अच्छा लगा। अगर कोई टिप अच्छी लगी है तो लाजमी इंप्लीमेंट भी कीजिएगा अपनी लाइफ पे। अगर कोई चीज़ बुरी लगी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा ताकि मैं भी इम्प्रूव कर सकूँ। तो बस जी इसी के साथ व्लॉग को करते हैं एंड। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।